studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable. Heart of the Indian Ocean, Sri Lanka. Welcome to studyiq ias. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज हम जिस कंट्री के बारे में बात करने वाले हैं, कहने को तो वो कंट्री इतनी छोटी है कि अगर आप उसे वर्ल्ड मैप पर ढूँढने निकलेंगे तो एक छोटे से बिंदु यानी डॉट जितनी ही दिखेगी। लेकिन गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड्स में इसने कई सारे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स अपने नाम किए हैं। अपनी नेचुरल ब्यूटी की वजह से ये देश दुनिया में अपनी एक अलग जगह रखता है। पर्ल ऑफ इंडियन ओशन के नाम से मशहूर इस देश का नाम है Sri Lanka. जी हां, Sri Lanka. भारत के साउथ ईस्ट में स्थित ये द्वीप इंडियन ओशन का हिडन जेम माना जाता है। अपने नेचुरल बीचेस, एक्स्ट्रॉर्डिनरी बायोडायवर्सिटी और कीमती जेमस्टोन्स के लिए ही नहीं, Sri Lanka अपने टी प्रोडक्शन और सिनेमन प्रोडक्शन यानी दालचीनी के लिए भी फेमस है। ये अपने प्लेजेंट वार्म क्लाइमेट, रिच और varied culture, lush vegetation, colourful flora, amazing wild life और स्टनिंग कलेक्शन ऑफ गार्डन्स की वजह से टूरिस्ट्स के लिए आकर्षण का केंद्र है। Sri Lanka अपनी अनूठी संस्कृति और परंपराओं के लिए जाना जाता है। Sri Lanka में सीनिक ब्यूटी और हिस्टोरिक इंटरेस्ट के बहुत से एरियाज हैं। कभी सिलोन के नाम से पहचान रखने वाले इस देश का हजारों साल पुराना इतिहास है। इस देश के बारे में सुनते हुए आपके मन में कई तरह के सवाल उठ रहे होंगे, जैसे कि इस देश का पूरा इतिहास क्या है, यहाँ की नेचुरल वेजिटेशन और लाइफ दुनिया के बाकी हिस्सों से कैसे अलग है, यहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है और इस देश के इकोनॉमिक हालात कैसे हैं। आज की इस चर्चा में हम इन्हीं सवालों के जवाबों को खोजने की कोशिश करेंगे। तो चलिए चलते हैं Sri Lanka के सफर पर। Geography ऑफ Sri Lanka. दोस्तों, Sri Lanka इंडियन ओशन के नॉर्थ में और भारत के साउथ में स्थित एक द्वीप राष्ट्र यानी आइलैंड कंट्री है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में शामिल इस देश को पाक स्ट्रेट पेनिनसुला इंडिया से अलग करती है। मैप में Sri Lanka लैटिट्यूड 5 डिग्री 55 और 9 डिग्री 51 नॉर्थ और लॉन्गिट्यूड्स 79 डिग्री 41 और 81 डिग्री 53 ईस्ट के बीच स्थित है। इसकी मैक्सिमम लेंथ 268 माइल्स और मैक्सिमम विड्थ 139 माइल्स है। 65,610 स्क्वायर किलोमीटर्स तक फैला यह देश प्लेन्स, माउंटेन्स और कोस्टल प्लेन से मिलकर बना है और इसकी पॉपुलेशन दो करोड़ इक्कीस लाख बावन हजार है। Sri Lanka में वक्त के साथ एक्सटेंसिव फॉल्टिंग और इरोजन ने भिन्न प्रकार के टोपोग्राफिक फीचर्स को डेवलप किया, जिसकी वजह से यह दुनिया की सबसे सुंदर जगहों में से एक बन गई। एलिवेशन के आधार पर Sri Lanka में आपको तीन जोन्स मिलेंगे। पहला द सेंट्रल हाईलैंड्स, दूसरा प्लेन्स और तीसरा कोस्टल बेल्ट।
Sri Lanka का south central part rugged central highland से बना है, जो देश का दिल कहलाता है। इस एरिया का मेन पार्ट हाई प्लेटो है, जो नॉर्थ साउथ में अप्रोक्सीमेटली 65 किलोमीटर्स तक फैला हुआ है। इस एरिया में Sri Lanka की कुछ बेहद हाई माउंटेन पीक्स मौजूद हैं, जिनमें 2524 मीटर्स का सबसे ऊंचा पिदुरु तलगला माउंटेन भी शामिल है। वहीं प्लेटो के सदर्न छोर पर 2243 मीटर्स ऊंची एडम्स पीक की माउंटेन रेंज है। वेस्ट में हैटन प्लेटो और ईस्ट में ऊवा बेसिन में घास से ढकी हुई पहाड़ियां शामिल हैं। नॉर्थ की ओर नकल्स मैसिव वैली माउंटेन्स हैं। इसमें 1800 मीटर से ज्यादा की ऊंची चोटियां हैं। एडम्स पीक के साउथ में रकवाना हिल्स की पैरेलल रिजेस हैं। Sri Lanka के मैदान समुद्र तल से 30 से 200 मीटर के बीच कई मैदान से बने हैं। मैदानी भाग साउथ ईस्ट में सेंट्रल हाईलैंड से मिलते हैं। ईस्ट और नॉर्थ की ओर मैदान समतल है। समुद्र तल से लगभग 30 मीटर ऊपर एक कोस्टल बेल्ट आइलैंड को घेरे हुए है। अधिकांश तट में कोस्टल लगून द्वारा इंडेंटेड किए गए सैंडी बीचेस यहां की खूबसूरती को बढ़ाते हैं। जाफना पेनिनसुला में लाइमस्टोन बेड्स कुछ स्थानों पर निचली चट्टानों के रूप में लहरों के संपर्क में हैं। नॉर्थ ईस्ट कोस्ट पर लोकेटेड ट्रिंकोमाली में दुनिया का सबसे बेहतरीन प्राकृतिक बंदरगाह यानी पोर्ट और साउथ वेस्टर्न कोस्ट पर गाले में एक छोटा रॉक पोर्ट है। जियोलॉजिकली इंडिया का साउथवर्ड एक्सटेंशन माना जाता है, जिसके साथ ये एक लिथोलॉजिक कॉन्टिनेंटल शेल्फ और जियोमॉर्फिक कैरेक्टरिस्टिक्स को साझा करता है। Sri Lanka के क्लाइमेट की बात करें तो इक्वेटर के निकट स्थित ये गर्म और मानसून क्लाइमेट वाला देश है। यहाँ का क्लाइमेट ट्रॉपिकल है और आइलैंड का साउथ वेस्टर्न पार्ट सबसे ज्यादा रेनफॉल रिसीव करता है। यहाँ सबसे ज्यादा बारिश अप्रैल से जून और अक्टूबर से नवंबर के बीच होती है। Sri Lanka का नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ड्रायर है और यहाँ दिसंबर से लेकर फरवरी के वक्त ज्यादा बारिश होती है। इस तरह यहाँ की औसत वर्षा 50 इंच है, पर पहाड़ी भागों में 200 इंच तक वर्षा होती है। मैदानी भागों में औसत तापमान 27 डिग्री सेल्सियस तक रहता है, जबकि पहाड़ी प्रदेशों में 15 डिग्री सेल्सियस तक। अगर Sri Lanka की रिवर्स की बात की जाए तो यहाँ 100 से ज्यादा रिवर्स बहती हैं। ये सभी रिवर्स साउथ की पहाड़ियों से निकलती हैं। इनमें से सबसे ज्यादा फेमस 206 मील लंबी महावेली गंगा है, जो वेस्टर्न ढाल से बहती हुई ईस्ट में ट्रिंकोमाली के निकट समुद्र से मिलती है। दूसरी सबसे प्रमुख नदियां कालू गंगा और केलानी गंगा हैं, जो वेस्ट में कालूबरा और कोलंबो के पास समुद्र में मिलती हैं। Sri Lanka के साउथ वेस्ट एरिया में सदाबहार वन यानी एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। एक्वेटोरियल फॉरेस्ट की तरह यहां ऊंचे पेड़ हैं, जिनमें गुट्टा पेड़चा, सिंकोना और रबर ट्रीज मुख्य रूप से हैं। वहीं माउंटेन रीजन में ऊंचाई पर जाने पर कॉनिफरस फॉरेस्ट्स पाए जाते हैं। एबनी, सैटनवुड और स्क्रब्स यहाँ के ड्राई डेसिड्यूअस फॉरेस्ट की कुछ स्पीशीज हैं।
सदर्न और वेस्टर्न कोस्टल रीजन्स में कोकोनट वेजिटेशन मुख्य रूप से मिलती है। यहाँ कृषि और चारागाह के अंतर्गत 37 और 4.56 लाख एकर्स भूमि है। यहाँ धान यानी पैडी की खेती सबसे ज्यादा होती है। Sri Lanka में मलेशिया, इंडिया और चाइना के बाद सबसे ज्यादा रबर का उत्पादन होता है। चाय प्रोडक्शन में इसका तीसरा स्थान है। कार्डमम, कोको, टोबैको और कॉटन अन्य प्रमुख फसलें हैं। फ्रूट्स में मैंगो, बनाना, ऑरेंज, पोमीग्रेनेट और कैशू का कल्टीवेशन होता है। Sri Lanka handloom cottage industries, mats, baskets, glass bangles, wood और आइवरी आइटम्स, सिल्वर और ब्रासवेयर जैसी कई स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए विख्यात है। वहीं लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज में कॉटन टेक्सटाइल, सीमेंट, ग्लास और लेदर इंडस्ट्री प्रमुख है। कोस्टल एरियाज में मुख्य ऑक्यूपेशन फिशिंग है। Bonito, tuna, spinel, mackerel, trout, koch, queen fish, catfish इत्यादि यहाँ की मुख्य फिश स्पीशीज हैं। तो ये तो हुई Sri Lanka की जियोग्राफिकल कंडीशन की बात। आइए अब इसके इतिहास से थोड़ा रूबरू होते हैं। History ऑफ Sri Lanka. दोस्तों, Sri Lanka का इतिहास हजारों साल पुराना है। Sri Lanka के पास पिछले तीन हजार साल का अपना लिखित इतिहास उपलब्ध है, जबकि यहाँ मानव बस्तियों के होने के आर्कियोलॉजिकल एविडेंस पेलियोलिथिक एज से ही मिलने लगते हैं। इसके अलावा हिंदू पौराणिक ग्रंथ में भी Sri Lanka का जिक्र मिलता है, जिनके अनुसार Sri Lanka को भगवान शिव ने बसाया था। Sri Lanka के दो प्राचीन ग्रंथ दीपवंश और महाकाव्य महावंश में Sri Lanka के शुरुआती इतिहास का विवरण मिलता है। सिंहलीज ट्रेडिशन के अनुसार महावंश में दर्ज है कि Sri Lanka में आने वाले सबसे पहले भारतीय राजकुमार विजय और उनके 700 अनुयायी थे। इन्हें फिफ्थ सेंचुरी बीसी में इनके पिता राजा सिंहबाहु के द्वारा सिंहपुरा राज्य से निष्कासित कर दिया गया था। यह राज्य आज के बंगाल रीजन में स्थित माना जाता है। सिंहपुरा राज्य से आने के कारण ही विजय के समुदाय को सिंहलीज कहा जाता है। आज Sri Lanka में सिंहलीज मेजॉरिटी पॉपुलेशन बनाते हैं। विजया ने Sri Lanka के नॉर्दर्न साइड में तंबपन्नी राज्य की स्थापना की। 505 बीसी में विजया की मृत्यु हो गई और विजय के मंत्री उपतिस्सा ने तंबपन्नी राज्य का शासन संभाला। उपतिस्सा ने एक नई राजधानी उपतिस्सा नुवारा की स्थापना की। विजया के वंशजों ने 487 बीसी तक उपतिस्सा नुवारा पर शासन किया। विजय के ही वंशजों में एक पांडुकभया ने 437 बीसी में उपतिस्सा नुवारा की सीमाओं का विस्तार किया और अनुराधापुरा राज्य की स्थापना की। पांडुकभया के शासन के दौरान ही आज के Sri Lanka के अधिकांश हिस्सा अनुराधापुरा साम्राज्य के अधीन आ गया। थर्ड सेंचुरी बीसी के अंत में बुद्धिज्म Sri Lanka में आया। उस समय अनुराधापुरा के राजा देवनम प्रिया तिस्सा और मौर्य सम्राट अशोक के बीच बहुत ही मजबूत रिश्ते थे।
सम्राट अशोक ने 30 बौद्ध अनुयायियों को Sri Lanka भेजा और साथ ही अपने बेटे महिंद्रा और पुत्री संगमित्रा को भी Sri Lanka भेजा। इनके इन्फ्लुएंस से देवनम प्रिया ने भी बौद्ध धर्म को अपनाया और राज्य में कई बौद्ध मंदिरों का निर्माण करवाया। इसके अलावा साउथ इंडिया के चोला एम्पायर द्वारा अनुराधापुरा राज्य पर कई बार हमला किया गया। 205 बीसी में चोल डिनेस्टी के इल्ललन नाम के एक राजा ने अनुराधापुरा पर हमला कर उस पर कब्जा कर लिया। सिंहलीज लोगों ने इल्ललन से अपने राज्य को वापस पाने के लिए काफी लंबा संघर्ष किया और 161 बीसी में Sri Lanka के साउथ से एक सिंहलीज राजकुमार दत्तागामिनी ने विजतपारा की लड़ाई में इल्ललन को हराकर अनुराधापुरा को जीत लिया। टेंथ सेंचुरी तक अनुराधापुरा को कई आंतरिक तनाव और विद्रोह का सामना करना पड़ा। इस दौरान कितने ही राजाओं ने अनुराधापुरम पर राज किया। 982 एडी में महिंदा फिफ्थ अनुराधापुरा के राजा बने। उनके शासन के दौरान अनुराधापुरा बहुत कमजोर हो गया था, जिसकी वजह से जागीरदार राज्यों ने विद्रोह कर दिया। इससे एक बार फिर चोला एम्पायर को अनुराधापुरा पर हमला करने का मौका मिल गया और 993 एडी में राजराजा चोला ने अनुराधापुरा पर हमला कर Sri Lanka के उत्तरी भाग पर कब्जा कर लिया। बाद में 1017 एडी में राजराजा के बेटे राजेंद्र चोला ने Sri Lanka के सदर्न पार्ट को भी जीत लिया। अब पूरे Sri Lanka पर चोला डिनेस्टी का कब्जा था। चोला सेना द्वारा राजा महिंदा को पकड़ लिया गया और उन्हें साउथ इंडिया भेज दिया गया। कुछ समय बाद ही उनकी मृत्यु हो गई। इसके बाद चोला एम्पायर ने Sri Lanka के पोलोनरुवा में एक नई राजधानी की स्थापना की। इस दौरान बड़ी संख्या में तमिल लोग Sri Lanka में आकर बसने लगे। लेकिन 1055 एडी में जब विजय बाहु वन रुहाना प्रांत के राजा बने, तब उन्होंने कुछ समय बाद चोला एम्पायर के खिलाफ विद्रोह कर दिया। विजय बाहु वन ने लगभग 15 सालों तक लड़ाई लड़ी और 1070 एडी में चोला एम्पायर को हराकर यहां पोलोनरुवा किंगडम की स्थापना की और इस तरह एक बार फिर पूरा Sri Lanka सिंहलीज के अंडर आ गया। 1153 एडी में पराक्रम बाहु वन राजा बने और पोलोनरुवा किंगडम का विकास किया। लेकिन 1212 एडी ने भारत के पांड्या डिनेस्टी के राजा पराक्रम पांड्या ने पोलोनरुवा पर हमला कर दिया और यहां तीन सालों तक राज किया। फिर 1215 एडी में कलिंग के राजा गंगा राजा ने Sri Lanka पर आक्रमण किया और पराक्रम पांड्या को हराकर जाफना किंगडम की स्थापना की। जाफना का उदय एक प्रांतीय शक्ति के रूप में हुआ। Sri Lanka पर हमलों का दौर यूं ही चलता रहा और फिफ्टींथ सेंचुरी की शुरुआत में चीनी सेना ने यहां के कोट्टे किंगडम पर हमला कर दिया। इसमें चीनी सेना को विजय मिली, जिसके बाद उन्होंने पराक्रम बाहु सिक्स को वहां का राजा बना दिया।
पराक्रम बाहू सिक्स, जो कि 1411 से 66 तक रहे, उनको कोट्टे किंगडम का सबसे महान राजा माना जाता है। वो एक पराक्रमी शासक थे। उन्होंने अपने बल बुद्धि के दम पर संपूर्ण Sri Lanka को अपने अधीन कर लिया था। वो कला का भी बड़ा प्रशंसक था। उसके शासनकाल में लिटरेचर को काफी बढ़ावा मिला। उसके शासनकाल में कोट्टे को राजधानी बनाया गया था, जो आज भी जयवर्धनपुरा के नाम से Sri Lanka की प्रशासनिक राजधानी है। इसके बाद सिक्सटीन्थ सेंचुरी में यूरोपियन पावर्स ने Sri Lanka में कदम रखा। 1504 एडी तक पोर्चुगीज इंडिया पहुंच चुके थे। 1505 एडी में लोरेंसो डे अल्मेडा के कमांड में एक पोर्चुगीज फ्लीट सी रूट से Sri Lanka के वेस्ट पोर्ट पर पहुंचा, जहां पर अल्मेडा की मुलाकात कोट्टे के राजा वीर पराक्रम बाहू से हुई और उनकी दोस्ती हो गई। इसके बाद पोर्चुगीज का कोट्टे किंगडम के साथ व्यापार शुरू हो गया। Sri Lanka tea, rubber, sugar, coffee, cinnamon और दूसरे स्पाइसेस का एक्सपोर्टर बन गया। सबसे पहले तो पोर्चुगीज ने कोलंबो के पास एक फोर्ट बनाया। धीरे धीरे आसपास के एरिया में पोर्चुगीज ने डोमिनेंस बना लिया, जिसकी वजह से वहां रहने वाले लोग पोर्चुगीज से नफरत करने लगे। पोर्चुगीज को भगाने के लिए उन्होंने डच लोगों से हेल्प मांगी। 1630 में डच ने पोर्चुगीज पर हमला बोला और उन्हें हरा दिया, लेकिन डच ने वहां के कैंडी प्रांत पर खुद कब्जा कर लिया और वहां के आम लोगों पर हैवी टैक्स लगा दिए, जिसके बाद पोर्चुगीज ने कई हमले किए, लेकिन 1658 तक पोर्चुगीज ने डच के सामने पूरी तरह से घुटने टेक दिए और इसी के साथ Sri Lanka में पोर्चुगीज का शासन खत्म हो गया। 1658 से 1758 तक डच ने Sri Lanka पर अपना कंट्रोल रखा। 1800 एडी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने Sri Lanka में एंट्री की। ब्रिटिशर्स Sri Lanka को सिलोन कहते थे। वहां के लोगों द्वारा अंग्रेजों का विरोध किया गया, लेकिन अंग्रेजों ने उनके विद्रोह को दबा दिया और अगले 130 सालों तक Sri Lanka पर राज किया। अंग्रेजों ने बड़ी मात्रा में Sri Lanka में चाय की खेती की। ब्रिटिश बाजार में सीलोन टी बहुत ही फेमस हुई। चाय की बढ़ती मांग से अंग्रेजों को बहुत फायदा हुआ। अंग्रेजों ने चाय के बागानों पर काम करने के लिए तमिल वर्कर्स को बहुत बड़ी संख्या में Sri Lanka भेजा। इंडिया की तरह ही अंग्रेजों ने Sri Lanka का भी शोषण किया। इसके विरोध में Ceylon National Congress, Colombo Youth League, Jaffna Youth Congress जैसे कई नेशनलिस्ट संगठन की स्थापना हुई। Colombo Youth League, Jaffna Youth Congress ने जवाहरलाल नेहरू से इंस्पिरेशन लेकर पूर्ण स्वराज की मांग उठाई। अंग्रेजों के खिलाफ कई सालों के संघर्ष के बाद Sri Lanka को फाइनली 4 फरवरी 1948 को ब्रिटिश एम्पायर से आजादी मिली। ये तो हुई Sri Lanka की History. आइए अब जानते हैं Sri Lanka के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में। Political system of Sri Lanka. Sri Lanka एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक और यूनिटरी स्टेट है, जो प्रेसिडेंशियल सिस्टम और पार्लियामेंट्री सिस्टम के मिक्सचर के साथ एक सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम द्वारा शासित है। Sri Lanka के एग्जीक्यूटिव सिस्टम की बात करें तो यहां प्रेसिडेंट स्टेट और गवर्नमेंट दोनों को ही हेड करता है।
प्रेसिडेंट का चुनाव पांच साल के टर्म के लिए होता है। प्रेसिडेंट ही कैबिनेट के हेड होते हैं और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट में से मिनिस्टर्स को अपॉइंट करता है। Sri Lanka में एक व्यक्ति केवल दो बार ही प्रेसिडेंट बन सकता है। 2015 में हुए नाइनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में यह प्रावधान किया गया है। इससे पहले कोई टर्म लिमिट नहीं थी। Sri Lanka का पार्लियामेंट 225 मेंबर्स वाला यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है, जिसमें 196 मेंबर्स मल्टी सीट कंस्टिट्यूएंसीज एरिया से चुने जाते हैं और 29 प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन द्वारा चुने जाते हैं। सभी मेंबर्स को पांच साल के लिए इलेक्शन द्वारा चुना जाता है। यहां पर प्रेसिडेंट किसी भी लेजिस्लेटिव सेशन को कॉल, सस्पेंड और एंड कर सकता है। इसके साथ ही फोर एंड हाफ इयर्स के बाद किसी भी समय पार्लियामेंट को डिसॉल्व भी किया जा सकता है। किसी भी तरह के लॉज बनाने की शक्ति पार्लियामेंट के पास ही होती है। प्रेसिडेंट के सहायक प्राइम मिनिस्टर पार्लियामेंट में रूलिंग पार्टी को लीड करते हैं और मेनली डोमेस्टिक अफेयर्स में कई एग्जीक्यूटिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज को शेयर करते हैं। Sri Lanka के जुडिशियल सिस्टम को देखा जाए तो यहां पर एक सुप्रीम कोर्ट है जो रिकॉर्ड में हाईएस्ट और फाइनल है। इसके अलावा court of appeal, high courts और कई सबॉर्डिनेट कोर्ट्स शामिल हैं। इन सभी में जजेस को प्रेसिडेंट द्वारा ही अपॉइंट किया जाता है। यहाँ के कॉम्प्लेक्स लीगल सिस्टम में आपको डाइवर्स कल्चरल इन्फ्लुएंसेस देखने को मिलेंगे, जैसे कि criminal law almost British law पर ही बेस्ड है। वहीं बेसिक सिविल लॉ रोमन और डच लॉ से प्रेरित है। यहाँ पर मैरिज, डिवोर्स और इनहेरिटेंस से रिलेटेड सारे लॉज कम्युनल हैं। प्राचीन प्रथाओं पर आधारित विशेष मामलों में सिंहला प्रथागत कानून यानी कन्यादान कानून, थेसावलमई और शरिया कानून का पालन किया जाता है। Sri Lanka में पॉलिटिकल पार्टीज की बात करें तो यहां पर यूनाइटेड नेशनल पार्टी यानी यूएनपी और Sri Lanka फ्रीडम पार्टी एसएलएफपी प्रमुख हैं, जिन्होंने इंडिपेंडेंस के बाद से ही पॉलिटिकल एरिया में अपना दबदबा कायम रखा है। इसके अलावा Sri Lanka पोदुजना पेरुमना पार्टी एसएलपीपी एक अलग पार्टी है जो कि 2018 के बाद से ज्यादा उभरी है। यहां पर लोकल गवर्नेंस के लिए कंट्री को 9 प्रोविंसेस और 25 डिस्ट्रिक्ट्स में बांटा गया है। पॉलिटिकल सिस्टम को समझने के बाद आइए अब Sri Lanka की इकोनॉमी पर एक नजर डालते हैं। Economy of Sri Lanka. दोस्तों, Sri Lanka भले ही इकोनॉमिक क्राइसिस से कई बार गुजरा हो, लेकिन यहां की high income mixed economy natural resources से समृद्ध है। Sri Lanka में gemstones, graphite, ilmenite, iron ore, limestone, quartz, mica, industrial clays और सॉल्ट जैसे मिनरल्स रिसोर्सेज से एनरिच्ड हैं। इसके अलावा टाइटेनियम, मोनोजाइट और जिरकॉन भी यहां मिलते हैं। फॉसिल फ्यूल्स की बात करें तो वेस्ट कोस्ट और स्वॉम्पी स्ट्रेच की तरफ लो ग्रेड पीट मिलता है। श्रीलंकन इकोनॉमी का मेन कंपोनेंट प्लांटेशन एग्रीकल्चर है। मेन प्लांटेशन क्रॉप्स में टी, रबर और कोकोनट शामिल हैं। टी का कल्टीवेशन वेट जोन में होता है। हायर एल्टीट्यूड में उगाई जाने वाली best quality black tea world market में बड़ी मात्रा में सप्लाई होती है।
रबर कल्टीवेशन का मेन एरिया देश के रिज एंड वैली का वेट जोन है और कोकोनट मेनली वेस्टर्न सी बोर्ड के हिंटरलैंड की ओर उगाए जाते हैं। फूड क्रॉप्स की बात करें तो यहाँ राइस का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है। मैन्युफैक्चरिंग में गारमेंट इंडस्ट्री का दबदबा है। दूसरी इंडस्ट्रीज की बात की जाए तो यहाँ पर processed foods, chemicals, petroleum products, rubber products, plastics और सीमेंट का प्रोडक्शन होता है। Sri Lanka हाई ग्रेड ग्रेफाइट के प्रोडक्शन में दुनिया में सबसे आगे है। इसके साथ ही यहाँ पर mica, silica sand, quartz, feldspar और जेमस्टोन्स की भी माइंस हैं। Sri Lanka कई तरह के जेमस्टोन्स जैसे सफायर, रूबी, टोपैज और गार्नेट का मेजर एक्सपोर्टर भी है। इस सब के अलावा Sri Lanka की इकोनॉमी को आगे बढ़ाने में tourism सेक्टर भी काफी बड़ा योगदान देता है। कंक्लूजन। दोस्तों, ये थी कहानी Sri Lanka की, जो दुनिया का सबसे अनोखा देश होने का रुतबा रखता है। ये एक लंबे इतिहास, समृद्ध इकोनॉमी और खूबसूरत लैंडस्केप से भरा इंडियन ओशियन का मोतीनुमा द्वीप है। यहाँ की यूनिक वाइल्ड लाइफ दुनिया भर के टूरिस्ट्स के लिए एक अट्रैक्शन का काम करती है। इसके अलावा भारत के साथ इसके हिस्टोरिकल और कल्चरल टाइज रहे हैं। साथ ही इंडियन ओशन में स्ट्रेटेजिक पोजीशन पर लोकेटेड होने की वजह से इसकी जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस भी काफी बढ़ जाती है। क्या आप इससे पहले Sri Lanka के बारे में ये सब यूनिक और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानते थे? अगर हाँ, तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। आपको हमारी ये इंफॉर्मेशन कैसी लगी, इसके बारे में भी आप कमेंट्स में जरूर लिखें। studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।